दोस्तों, Indian railway finance corporation limited यानी irfc की बात करें, स्टॉक ने आज कमाल कर दिया है। आज का दिन रेलवे के शेयरों के नाम पे है, ज़बरदस्त तेजी सभी रेलवे शेयरों में। अब आप देख सकते हो कि आज तो हॉलीडे था सैटरडे का, लेकिन बाजार को आज शुरू रखा गया है और अब ये मंडे को बाजार क्लोज होगा 22 तारीख को। अब ट्यूसडे को फिर से बाजार रीओपन होगा। तो उसके पहले आज जो है रेलवे के शेयरों ने कमाल कर दिया है। irfc में तूफानी तेजी है और ये तेजी के पीछे असली वजह क्या, उसको समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। क्या ये तेजी आगे भी जारी रहने वाली है या फिर एक बार प्रॉफिट बुक करके निकला जाए, क्या है आगे की रणनीति। वैसे irfc जो रेलवे की इंफ्रा कंपनियों को फाइनेंस प्रोवाइड करती है, एक तरह से इसका मोनोपोली बिजनेस है, साथ में बहुत ही कम एम्प्लॉयज़ के दम पे कंपनी चल रही है, लेकिन मार्केट कैप में इसने बड़ी-बड़ी कंपनियों को पछाड़ दिया है क्योंकि इसका मार्केट कैप बहुत ऊपर पहुंच चुका है। और आप देख सकते हो कि ये जो एक छोटा सा स्टॉक था जिसकी प्राइस 20-22 रुपए के आसपास थी, वो 200 के आसपास पहुंचने को तैयार हो चुका है। तो इसने एक बड़ा धमाका कर दिया है और बड़ी-बड़ी कंपनियों को पछाड़ के बजाज जैसी, रिलायंस जैसी कंपनियों को पछाड़ा है। क्या ये आने वाले समय कुछ और बड़ा कमाल करेगा, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले हम एक बार आज के कारोबार को देख लें तो स्टॉक की शुरुआत हुई 149 पर, पॉजिटिव शुरुआत हुई। कल की क्लोजिंग 146 के आसपास थी और ये दिन भर का लो है, लेकिन जो हाई बना वो 176 का है। 20.51% की बम्पर तेज़ी बताई है। अब आप ये देख ही सकते हो कि बहुत ही ज़बरदस्त इसने रिटर्न दिया है। पिछले एक महीने में ही 90.64% का बम्पर रिटर्न दे दिया है, या यूँ कह सकते हैं कि एक महीने में आपके पैसे डबल कर दिए हैं irfc ने। आपके लिए बड़ा मल्टीबैगर साबित हुआ ये। यहाँ पे सिर्फ अगर हम 5 दिन की बात करें तो 44.82% यानी लगभग 45% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया स्टॉक ने। 121 के आसपास स्टॉक था 15 जनवरी को, तो लगातार दौड़ रहा है और काफ़ी शानदार तरीके से दौड़ रहा है। आज का इंट्राडे का लो 166 है, लेकिन हाई 176 का है। 52 वीक का लो रेंज देखें तो 25 और हाई 176 का है। तो आप देख ही सकते हो कि रिटर्न कई गुना ज़्यादा है। ऑल टाइम लो रेंज इसकी 19 की और हाई 176 की है। तो ये लोगों को मालामाल कर चुका है और आपको ये पता ही होगा जब इसकी प्राइस 22-23 रुपए के आसपास थी और जब प्राइस नहीं बढ़ रही थी तब भी हम इसके ऊपर वीडियो जरूर बनाते थे और कह रहे थे कि विश्वास रखें ये स्टॉक दौड़ेगा ज़रूर। काफ़ी लोगों ने भरोसा किया, वो कमेंट करके कहते भी है कि आपके कहने से हम रुके रहे, आपने हमारी हिम्मत बंधाई, आज उसका फ़ायदा देखने को मिलता है। और सिर्फ irfc की बात नहीं, जितने स्टॉक मैंने आपको बताए होंगे, चाहे आरवीएनएल हो, सुजलॉन एनर्जी हो, या फिर यस बैंक हो, जेपी पावर हो, रिलायंस पावर हो, ये सारे के सारे स्टॉक काफ़ी अच्छा दौड़ चुके हैं। इनमें आने वाले समय और तेज़ी की संभावना भी बन रही है।
इसकी परफॉर्मेंस को अगर आप देखें तो 15 जनवरी को स्टॉक 130 के आसपास था, जहाँ पे 14.7 परसेंट की बम्पर तेजी बनी। 16 जनवरी की बात करें स्टॉक की क्लोजिंग 141 के आसपास, जहाँ पे 9 परसेंट की शानदार तेजी फिर से बनी। और अगर हम 17 जनवरी की बात करें तो क्लोजिंग 149 के आसपास थी, जहाँ पे 5.1 परसेंट की फिर से एक अच्छी तेजी बनी। और 18 जनवरी को आ गई इसमें थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग, स्टॉक 146 के आसपास क्लोजिंग दी, जहाँ पे 1.9 परसेंट की गिरावट थी। लेकिन 19 जनवरी को स्टॉक ने फिर से एक ज़बरदस्त तेजी बताई, स्टॉक पहुंच गया 160 के आसपास 9.6 परसेंट की बम्पर तेजी के साथ, और आज स्टॉक लगभग पौने दो सौ तक पहुंच चुका है। वॉल्यूम देखें तो पिछले एक महीने पहले इसका 19 करोड़ का वॉल्यूम था, 4 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 40 करोड़ का वॉल्यूम हुआ, 7 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और देख सकते हो कि कल 30 करोड़ का वॉल्यूम होता, 6 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई और आज भी 30 करोड़ का वॉल्यूम हो चुका, अभी बाजार शुरू है, 8 करोड़ की डिलीवरी भी इस काम हुआ, ज़बरदस्त वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। तो यहाँ पे जो रेलवे के शेयर है जिसमें इरकॉन आप देख ले या irfc देखे जो पंद्रह परसेंट से ऊपर की जो जंप बता रहे हैं उसके पीछे वजह बजट है। irfc ने पिछले देख लो कि सात आठ ट्रेडिंग सेशन में फोर्टी सिक्स परसेंट की तेज़ी बताई है और देख सकते हो कि लगातार तेज़ी से दौड़ रहा है। और आप ये समझ सकते हो कि इसका जो मार्केट कैप है वो two point three zero lakh crore तक पहुंच गया है और काफ़ी तेज़ी से इसका मार्केट कैप बढ़ रहा है। और अब ऑलरेडी कंपनी भी लार्ज कैप में शामिल हो चुकी है, यानी एम एफ आई इंडेक्स की ये लार्ज कैप स्टॉक बन चुका है। ऐसे में आने वाले समय फरवरी से एक तारीख से यहाँ पे फ्रेश इन्वेस्टमेंट शुरू होगा। जो बड़े इन्वेस्टर, जो म्यूचुअल फंड से जो सिर्फ लार्ज कैप में इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनका इन्वेस्टमेंट भी irfc में शुरू होगा, यानी बहुत सारा फ्रेश इन्वेस्टमेंट भी आना शुरू होने वाला है अगले महीने से। तो ये जो रेलवे के शेयरों में तेज़ी दिखाई दे रही है, इसके पीछे सरकार की मंशा है और लोगों का जो इस समय विश्वास है कि सरकार फिर से रिपीट हो सकती है इलेक्शन के बाद, और इसी तरह से रेलवे के इंफ्रा प्रोजेक्ट को आगे भी प्रमोट किया जाएगा, उसके लिए और ज़्यादा फंड्स प्रोवाइड किया जाएगा। और इसी वजह से जो रेलवे से संबंधित कंपनियां उनके अंदर तेज़ी का वातावरण बना हुआ है। सरकार इस समय मेक इन इंडिया को ज़्यादा फोकस कर रही है और ऐसे में आने वाले समय रेलवे के लिए बहुत सारी नई अनाउंसमेंट होगी। तो यहाँ पे देख लो कि रेलवे के अंदर आमूल परिवर्तन आने वाला है, एक एक करके सारी की सारी जो ट्रेनें बदली जाएगी। जैसे कि अमृत भारत ट्रेन शुरू की गई है जो एक आम लोगों के लिए है, जो नॉन एसी है लेकिन फैसिलिटी वंदे भारत जैसी है। दूसरी तरफ वंदे भारत जो बहुत ज़्यादा आरामदायक और कम समय लोगों का सफ़र कराने वाली बहुत ही शानदार ट्रेन, और ऐसी ट्रेन जो आने वाले समय में बहुत सारे देशों में एक्सपोर्ट होने वाली है, काफ़ी ज़्यादा डिमांड आ रही है इसकी। और ऐसे में रेलवे के लिए यह कारोबार तेज़ी से बढ़ता हुआ दिखाई देगा। बहुत सारे नए ट्रैक बिछाए जाने हैं, यानी खर्च लगातार आगे बढ़ेगा। सबसे बड़ी बात है कि पिछले बजट के पहले भी रेलवे के शेयर ऐसे ही तेज़ी से दौड़े थे और अब भी देखो एंट्री बजट आने वाला फर एक फरवरी को, उसके पहले इन रेलवे के शेयरों में तेज़ी का दौर शुरू हो गया है। सरकार इस समय रोड, एयरपोर्ट, पोर्ट्स और ग्रीन एनर्जी के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है और इस वजह से भी तेज़ी का वातावरण बना हुआ है। यहाँ पे देख सकते हो कि ए यू एम कैपिटल के मुकेश कोचर का कहना है कि सरकार इस समय रोड्स, एयरपोर्ट, पोर्ट्स और रेलवेज के ऊपर फोकस करिए और उसमें आने वाले समय और भी बड़ा अनाउंसमेंट हो सकता है, सरकार की तरफ से नया निवेश आ सकता है और इसी वजह से रेलवे के शेयर तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। irfc की बात करें तो इसने तीन महीनों में 128 परसेंट का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है और पिछले एक साल में देखो 400 परसेंट का बम्पर रिटर्न दिया है। यहाँ पे गवर्नमेंट की होल्डिंग 86 परसेंट है और आने वाले समय में सरकार इसकी होल्डिंग को ट्रिम करेगी, ऐसी संभावना बन रही है। लेकिन जैसे कि प्राइस तो पौने दो सौ तक पहुँच चुकी है तो ऐसे में अभी चिंता की बात नहीं है। अगर इसकी प्राइस थोड़ी डिस्काउंट में भी अगर आप ओ एफ एस लाया जाए तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि अब प्राइस बहुत ऊपर चली गई है, ज़्यादा से ज़्यादा 160 के आसपास आ सकता है। तो ऐसे में लोगों के लिए चिंता की बात है। पिछले दिनों में ही बहुत ज़्यादा स्टॉक दौड़ चुका है और इसीलिए अब वो पहले वाला टेंशन था वो खत्म हो चुका है। लोगों को लग रहा था कि ओ एफ एस आएगा पचास साठ के आसपास तो इसमें नुकसान हो जाएगा, ऐसी संभावना नहीं है और इसीलिए अब ओ एफ एस का जो खतरा था वो भी टल गया है। अभी देखिए जो रिसेंटली इवेंट हुआ है, देखिए कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2024 दावोस में, उसमें भी हमारे रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव की तरफ से कहा गया कि हम और भी ज़्यादा रेलवे के लिए खर्च करने वाले हैं और इसकी मॉडर्नाइजेशन के ऊपर भी हम अपनी तरफ से फोकस करिए, उसमें बहुत सारा निवेश करने वाले हैं। अभी यहाँ पे कहा है कि लास्ट ईयर 5200 किलोमीटर नए ट्रैक बिछाए जा चुके हैं और हमारा इस समय हमने गोल सेट किया कि 15 किलोमीटर पर डे के हिसाब से ट्रैक बिछाने, यानी बहुत सारे ट्रैक बिछाएंगे। 2.4 लाख करोड़ का जो कैपेक्स दिया गया था उसमें 77% का ऑलरेडी यूटिलाइज कर लिया गया है पूरा का पूरा फंड का, और आने वाले इसमें इसके बढ़ने की उम्मीद है, यानी सरकार इस बार कैपेक्स और बढ़ा सकती है। दूसरी तरफ देखें तो प्रभुदास लीलाधर की तरफ से कहा जा रहा है कि रेलवे के आधुनिकीकरण और अधिक वंदे भारत ट्रेनों पर ज़्यादा जोर दे रही है सरकार, जिस कारण रेलवे कैपिटल खर्च में बढ़ोतरी हो रही है। ऐसे में उम्मीद है कि आने वाले बजट में भी सरकार रेलवे में और अधिक खर्च कर सकती है। उन्होंने कहा कि रेलवे ने पूंजीगत व्यय में वित्त वर्ष 2024 के लिए अप्रैल नवंबर में 31% की मजबूत बढ़ोतरी दर्ज की है। और फिलिप कैपिटल ने कहा कि रेलवे खर्च अन्य मंत्रालयों की तुलना में ज़्यादा है और आगे भी जारी रह सकते हैं। एलेरा कैपिटल का कहना है कि सरकार खास तौर पर इस समय रेलवे रोड डिफेंस के ऊपर काफ़ी ज़्यादा खर्च कर रही है, उनकी ये मेन इस समय उनके फोकस में, और इस वजह से आने वाले समय बजट में भी ये इसी तरीके से जो भी है वो प्रावधान आगे रह सकता है और रेलवे के ऊपर और ज़्यादा निवेश आ सकता है। कुछ बड़ी डील की तरफ सुबह नौ बजकर बीस मिनट पर वन हंड्रेड सेवेंटी थ्री की प्राइस से five lakh seventy four thousand शेयरों की एक बिकवाली हुई। फिर नौ बजकर सत्ताईस मिनट पर वन हंड्रेड सेवेंटी फोर की प्राइस से six lakh seventy five thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई। फिर नौ बजकर सत्ताईस मिनट पर वन हंड्रेड सेवेंटी फोर की प्राइस से four lakh eighty seven thousand शेयरों की एक प्रॉफिट बुकिंग और हुई। फिर नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव की प्राइस से six lakh fifty nine thousand शेयरों की खरीदारी हुई। तो फिर दस बजकर तैंतीस मिनट पर वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव की प्राइस से five lakh fifty four thousand शेयरों की फिर से एक बिकवाली हुई। उसके बाद दस बजकर सैंतीस मिनट पर वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स की प्राइस से five lakh seventy six thousand शेयरों की खरीदारी और हुई। तो फिर दस बजकर छियालीस मिनट पर वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स की प्राइस से यहाँ पे twenty three lakh sixty eight thousand शेयरों की बम्पर प्रॉफिट बुकिंग, यानी किसी बड़े फंड हाउस ने जम के प्रॉफिट बुकिंग की है। तो कुल मिला के देख सकते हो कि अभी भी प्रॉफिट बुकिंग हो रही है इस लेवल पे, और अगर आप भी शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर तो प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। स्टॉक बहुत ज़्यादा दौड़ चुका है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को डरने की कोई बात नहीं। अब एक बार इसके पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं, तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो वन हंड्रेड फिफ्टी टू का पहला सपोर्ट है, ये टूटा तो स्टॉक एक तक जाएगा। गिरावट और आगे जा रही तो 141 तक जाने की संभावना। पॉजिटिव माहौल बना तो 164 का फर्स्ट रेजिस्टेंस ये ब्रेक हो चुका है। सेकंड रेजिस्टेंस 168 का इसको भी ब्रेक कर लिया है। अब तीसरा रेजिस्टेंस 175 का जिसके आसपास स्टॉक है। ऐसे में स्टॉक बुलिश जोन में और जिस तरह से अभी बजट अभी आने वाला तो इसके पहले और फ्रेश ट्रिगर मिलेंगे और रिजल्ट भी आने वाला है। तो कुल मिला के तेज़ी आगे जारी रह सकती है, लेकिन फिर भी शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर को प्रॉफिट बुक जरूर करना चाहिए। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बने रहे, मुझे लग रहा है आने वाले 2-3 सालों में ये 500 को टच कर सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.